Hare Krishna. England world cup cricket के प्रतियोगिता से नॉकआउट हो गया है। इस पे भगवद gita का क्या पर्सपेक्टिव है, विचार है? हम पहले सोच सकते हैं कि भगवद gita ये क्रिकेट मैच के बारे में उनमें क्या संबंध है। वास्तव में भगवद gita हमें सारे विश्व को किस तरह से बुद्धि की दृष्टि से देखना है यह समझाती है। और इस जगत में क्रिकेट ये एक घटना है और क्रिकेट में जो होता है उसको भी समझने में भगवद gita हमें मदद कर सकती है। ये World Cup शुरू होने के पहले इंग्लैंड न केवल डिफेंडिंग चैंपियंस थी, पर इंग्लैंड फेवरेट थी कि वो वापस शायद जीतेगी। पर अभी जैसे टूर्नामेंट खत्म होने को आ रहा है तो दो चीजें ही समान रही है। इंग्लैंड बिल्कुल अच्छी तरह से खेल नहीं पा रही है और इंग्लैंड बिल्कुल समझ नहीं पा रही है, ना समझा पा रही है कि वो क्यों नहीं खेल पा रही है। कमेंटेटर्स भी अलग अलग थियरी दे रहे हैं, पर सब थियरी को खंडन हो रहा है कि इंग्लैंड के प्लेयर्स जो है वो ज्यादा उनका उम्र हो गया है, पर ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स भी वैसे ही है लगभग। इंग्लैंड ने इस टूर्नामेंट के पहले वनडे मैचेस का इतना प्रैक्टिस नहीं किया, दूसरे मैचेस खेल रहे थे वो T20 या टेस्ट्स, पर साउथ अफ्रीका ने भी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं किया था और इंग्लैंड बहुत ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, इसीलिए वो लापरवाही से खेलने लग गए। पर वैसे आक्रामकता जो कभी लापरवाही कह सकती है, वही इंग्लैंड का स्टाइल था, जिससे कि वो कई सालों तक न केवल जीत रहे थे पर धज्जियां उड़ा रहे थे सबके। पर तो अभी ऐसे क्यों हो रहा है? यहाँ पे भगवद gita बताती है कि जब हमें कोई फल दिखता है तो उसका कारण केवल उसके पहले होने वाला कार्य नहीं है। वह जरूर है पर वह पर्याप्त नहीं है। कभी कभी जो फल आता है वो प्रेजेंट एक्शन, अभी के कार्य से नहीं, पहले के कार्यों से भी आता है। इसीलिए इसमें इसको ही हम नियति या दैव कहते हैं। अभी क्रिकेट में परफॉर्मेंस बहुत जरूरी है। प्लेयर्स को अगर जीतना है तो उन्हें परफॉर्म करना महत्वपूर्ण है, पर परफॉर्मेंस पर्याप्त नहीं है। कई बार कोई बैट्समैन बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है, कोई दुर्भाग्यवश से जब नॉन स्ट्राइकर पे है तो स्ट्राइकर ने जो बॉल मार देता है वो जाके दूसरे स्टंप्स को लग जाता है और वो अगर बाहर है क्रीज के तो आउट हो जाता है वो। तो कभी कभी अच्छा का खेलने के बावजूद भी जीत नहीं आती है या परफॉर्मेंस नहीं होता है। और कभी कभी कोई नहीं खेलता है अच्छी तरह से तो भी उनको जीत होती है। अभी हम इंग्लैंड का ही उदाहरण देखते हैं तो पिछले World Cup के फाइनल में वो फाइनल में एक तरह से जब फील्डर ने थ्रो किया था वो जाके किसी बैट्समैन के बैट को लग गया और उधर से वो बाउंड्री चला गया। इसके कारण वो बच सके और बाद में वो जीत गए। तो अभी इस तरह से जब परिस्थिति आती है कि जब हमारे कर्म से फल नहीं आ रहा है, तो भगवद gita कहते हैं, हमें समझना चाहिए 247 में, मां कर्म फल हेतुर्भुर, ये मत सोचो कि हम अकेले ही हमारे फल के कारण हैं। कभी कभी हमारा कर्म हो सकता है पर फल नहीं आता है, कभी कभी हमारा कर्म ज्यादा होता नहीं है फिर भी फल आ जाता है। अभी जैसे कि इंग्लैंड की परिस्थिति है, वह अगर कोई शास्त्र पढ़ता है तो उसको उसके से अर्जुन की जो परिस्थिति थी उनके जीवन के अंत की ओर, वो उसकी स्मृति हो सकती है। अर्जुन महान योद्धा थे और कुरुक्षेत्र युद्ध में उन्होंने बहुत ही घमासान युद्ध किया, पर वही अर्जुन उसी धनुष्य के साथ बाद में जब युद्ध कर रहे थे तो उनके तीर बिल्कुल कम पड़ने लग गए, निशाने को भेदने की जगह तो निशाने को पहुंच भी नहीं रह सकते थे, और वो भी कुछ समय तक विचलित हो गए, हतप्रभ हो गए, कुछ समझ में नहीं आ रहा था वो क्यों हो रहा है ऐसे। पर उसके बाद में उन्हें भगवान कृष्ण का संदेश याद आया और उन्हें याद आया कि भगवान ही सब जीवों को शक्ति देते हैं। जो मानव में एबिलिटी होती है, क्षमता होती है, वह भगवान की कृपा से आती है। दैव के योजना के अनुसार वो भगवान की कृपा से हमें जो एबिलिटी आती है। तो अभी जब वो एबिलिटी, जो क्षमता आती है, तो कोई मानव बहुत अप्रतिम कार्य कर सकता है। और जब नहीं क्षमता चली जाती है तो बड़े बड़े बैट्समैन भी आउट ऑफ फॉर्म हो जाते हैं और कुछ कर नहीं पाते हैं। तो ऐसे परिस्थिति में क्या करना है, भगवद gita बताती है कि सुखे दुखे समय कृत्वा, कि जब सुख आ जाए तो बहुत ज्यादा, जब यश आ जाए तो बहुत ज्यादा सुखी मत हो, अपयश आ जाए तो बहुत ज्यादा दुखी मत हो। इस तरह से अर्जुन ने भगवद gita का स्मरण करके उसे सांत्वना और शक्ति प्राप्त की उस परिस्थिति में। तो हम प्रार्थना कर सकते हैं कि या शायद इंग्लैंड की टीम हो या कोई भी व्यक्ति जीवन में हो जो इस प्रकार का अपयश महसूस कर रहा है, अनुभव कर रहा है, जो अनपेक्षित है और जो उसको समझना मुश्किल है, तो वो भी भगवान का आश्रय ग्रहण करके, भगवान के gita के संदेश को स्मरण करके वह भी शांति और शक्ति प्राप्त कर सके।